स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम पढ़ेंगे कहानी लेखन। इसके पहले के वीडियो में हमने कहानी लेखन पढ़ाया है, जिसमें हमने दो स्टोरी सुनाई थी आप लोगों को, दो कहानियाँ सुनाई थी। पहले कहानी हमने सच्ची मित्रता की बताई थी और दूसरी कहानी शेर और चूहे की बताई थी। आज हम कहानी लेखन का ही आज फोर्थ नंबर की स्टोरी सुनेंगे, सिद्धि मंत्र। ठीक है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसे भी आप ध्यान से सुनेंगे। तो ये आपको हिंदी व्याकरण के पेज नंबर 90 और 91 में मिलेगा। ओके, तो रीड करना शुरू करेंगे, आप लोग भी ध्यान से सुने। सिद्धि मंत्र। अब सिद्धि मंत्र क्या होता है देखते हैं। किसी गांव में धर्मदास और रामदास नामक दो मित्र रहते थे। धर्मदास अपने सभी कार्यों को समय पर करता था। वह रोज प्रातःकाल उठकर अपने खेतों में जाता था और वहां फसल की देखभाल करता था। खेतों से लौटकर अपने अन्य सभी कार्य समय पर करता था। इस कारण वह संपन्न होने लगा और उसकी प्रतिष्ठा भी बढ़ने लगी। इसके विपरीत रामदास आलसी था। वह देर तक सोता था, खेतों का सारा कार्य अपने नौकरों पर छोड़ रखता था। देर तक सोने तथा स्वास्थ्य का ध्यान न रखने के कारण रामदास रोगी हो गया। खेतों में मालिक के न होने के कारण नौकरों ने लापरवाही करनी शुरू कर दी। फलस्वरूप फसलों का उत्पादन कम होता गया और रामदास गरीब हो गया। वहीं उसका जो धर्मदास जो गुरु जो उसका मित्र था वो आलसी नहीं था, इसलिए वो दिन ब दिन प्रगति करता रहा। और जो रामदास जो दूसरा मित्र था वो आलसी के कारण अपना सब कुछ गंवाने लगा और गरीब हो गया, है ना। फिर है एक दिन धर्मदास अपने मित्र रामदास से मिलने उसके घर गया। वहाँ उसने रामदास को रोगी और उदास देखकर उसकी उदासी का कारण पूछा। रामदास ने बताया कि मित्र, मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, खेतों में फसलों का उत्पादन भी नहीं होता, जिसके कारण मेरी दशा दयनीय हो गई है। रामदास समझ गया कि रामदास की दयनीय दशा का कारण उसका आलस्य है। उसने मन ही मन सोचा और रामदास से बोला, मित्र, मुझे एक महात्मा ने मंत्र बताया है जिसके कारण मैं संपन्न हो गया। यदि तुम भी यह वह मंत्र प्राप्त करना चाहते हो तो तुम्हें साल भर कठोर व्रत करना पड़ेगा। रामदास तापक से बो, तपाक से बोला, मित्र, मुझे बताओ, मैं वह मंत्र प्राप्त करने के लिए कठोर व्रत करने को तैयार हूँ। रामदास ने समझाया कि मित्र, तुम प्रातःकाल जल्दी उठकर अपने खेतों में जाना। तुम्हारे इस व्रत के प्रभाव से महात्मा जी तुम्हारे खेतों पर आकर वह मंत्र बताएँगे, जिसके फलस्वरूप तुम संपन्न हो जाओगे। रामदास नित्य प्रातःकाल जल्दी उठकर अपने खेतों में जाने लगा, पशुओं की देखभाल करने लगा। खेतों में मालिक को देखकर नौकर ने ठीक से काम करना प्रारंभ कर दिया। फलस्वरूप खेतों में फ़सलें लहराने लगीं और पशु भी स्वस्थ हो गए। रोज प्रातःकाल उठने और खुली हवा में टहलने के कारण उसका स्वास्थ्य भी ठीक हो गया। धीरे धीरे वह खुशी तथा संपन्न सुखी तथा संपन्न हो गया, किंतु उसे महात्मा के दर्शन नहीं हुए। एक दिन खेतों से लौटते हुए राम प्रसन्न रामदास को देखकर धर्मदास ने पूछा, मित्र, महात्मा जी के दर्शन हुए या नहीं? तो रामदास ने कहा, मित्र, महात्मा जी के मंत्र का राज अब मैं समझ गया हूँ। हमारा कर्म ही वह सिद्धि मंत्र है जो हमें प्रगति की ओर अग्रसर करता है और आलस मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु होता है। तो यहाँ बच्चों आपको समझ में आया होगा कि एक मित्र ने दूसरे मित्र को कितनी अच्छी सलाह दी और उसे एक सिद्धि मंत्र बताया जिसे वो करता था और वो जैसा उसका मित्र था जो धर्मदास था उसी तरह से वो भी संपन्न हो गया। सुबह जल्दी उठता था, उठने के बाद अपना नित्य काम करता था और फिर पूरी मेहनत के साथ, पूरी लगन के साथ वो पूरा काम करता रहा और फिर उसे आखिरकार वो सफलता की ओर बढ़ गया और उसके जितने भी आलस थे वो सब दूर हो गए। इसलिए कहा गया है कि आलस जो होता है वो मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु होता है। तो आप लोग को इससे सीख लेनी चाहिए कि हमें सारे आलस को दूर करके हमें पढ़ाई पे ध्यान देना चाहिए, है ना। आइए हम तो बच्चों यहाँ आप लोग को समझ में आया तो इसके आगे की स्टोरी हम कल आपको सुनाएँगे, ठीक है। तो आपका होमवर्क है कि इस स्टोरी को एक बार और रीड करके आएँगे आप लोग। Okay, bye bye student.